दोस्तों, आज मैं आपको ट्रांसफॉर्मर की बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी देने वाला हूँ, तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देख लेना। तो आज का जो टॉपिक है हमारा वो है ट्रांसफॉर्मर की वायर के ऊपर, और ट्रांसफॉर्मर का इनपुट आउट भी आपको साथ में बता दूंगा कि आप कैसे इनपुट आउट का पता लगा सकते हैं। और आपने देखा होगा ना, ट्रांसफॉर्मर में बहुत सारी वायर्स होती हैं, उन वायर्स में आपको कैसे फाइंड करना है कि कौन सी वायर का क्या काम है। और आपने देखा होगा कुछ ट्रांसफॉर्मर होते हैं जो फाइव वायर वाले होते हैं, कुछ फोर वायर वाले, कुछ सेवन वाले, कुछ उससे ऊपर भी होते हैं, किसी में तो बहुत सारी वायर होती है। तो आप घबरा जाते हो, यार ये कौन सी वायर क्या काम करती है, बिल्कुल घबरा जाते हो। तो बहुत ही सिंपल है और बहुत ही साधारण है। ये दो तरीके से आप पता लगा सकते हैं, एक आप मल्टीमीटर के माध्यम से और एक आप बिल्कुल सप्लाई के माध्यम से। अब यहाँ पर जो आपको मैं ट्रांसफॉर्मर दिखा रहा हूँ, एक और है मेरे पास, उसका भी आपको साथ ही बता दूंगा, ये वाला जो कि बारह जीरो बारह का है। लेकिन यहाँ पर जो ट्रांसफॉर्मर है उसमें आपको यहाँ पर पांच वायर दिख रही होंगी और इधर पे दो वायर, यानी कि सात वायर्स के अंदर है। अब भाई पता कैसे लगाएं कि कौन सी वायर का क्या काम है, तो बहुत ही सिंपल है। सबसे पहले तो हम इसमें प्राइमरी और सेकेंडरी का पता करेंगे कि प्राइमरी कौन सी है और सेकेंडरी। प्राइमरी का मतलब है कि कहाँ से हम दो सौ बीस वोल्ट इनपुट के देंगे, ठीक है। किसी भी ट्रांसफॉर्मर में आपको ज़्यादातर प्राइमरी की तरफ को आपको रेड कलर की वायर देखने के लिए मिलेंगी, खास करके लोकल ट्रांसफॉर्मर में रेड कलर की वायर को प्राइमरी की तरफ देखने को मिलेंगी। और कभी-कभी अगर आप ओरिजिनल वाले ट्रांसफॉर्मर की बात करें तो उसमें आपको प्राइमरी सबसे मोटी वायर, अगर आपको ओरिजिनल वाले ट्रांसफॉर्मर की बात करूं तो जितनी भी तार हैं उनमें से दो ऐसी तार देख लो जो सबसे मोटी है। वैसे भी ओरिजिनल में फ्यूज लगा हुआ रहता है, तो यहाँ पर बिल्कुल यूनिक और एक साइड को होती है, जो प्राइमरी होती है बिल्कुल एक साइड को होती है और दूसरे साइड को आपको सेकेंडरी मिलेंगी। तो यहाँ पर देखिए इधर ये है पांच वायर वाला, एक साइड को इसमें दो वायर लगी है और इसमें एक साइड को दो वायर लगी है। तो जिस साइड को दो वायर लगी है और रेड कलर की देखने के मिल रही है वो है आपकी प्राइमरी। तो यहाँ पर तो सिर्फ आपको मैंने बताया कि एक साइड को, लेकिन अब इसको फाइंड भी करना है कि क्या ये प्राइमरी ही है, तो इसको हम क्या करेंगे, आ, मल्टीमीटर के माध्यम से इसमें पता करेंगे। इसका रेजिस्टेंस हम चेक करेंगे, इन दोनों वायर का हम रेजिस्टेंस चेक करेंगे कि कितना है। मल्टीमीटर को हम रेजिस्टेंस के मोड पर रख लेते हैं, इसको हम दो सौ ओम्स पे रख लेते हैं, ठीक है, दो सौ ओम्स पे रख लेते हैं। और यहाँ पर देखते हैं कि इन दोनों वायर्स का रेजिस्टेंस कितना है आखिर। इन दोनों का, इन दोनों वायर्स का जो रेजिस्टेंस है वो है एक सौ पचपन ओम्स, ठीक है, एक सौ पचपन ओम्स। आप इसको बजर के मोड में भी चेक कर सकते हैं। ये देखिए तो इसका जो रेजिस्टेंस है वो है एक सौ छप्पन ओम्स, ठीक है। अब जो प्राइमरी वायर होती है उसका जो रेजिस्टेंस होता है वो हमेशा ज़्यादा होता है। अगर आप सेकेंडरी वाले की बात करें तो इनके रेजिस्टेंस आप चेक करेंगे तो इनका रेजिस्टेंस बिल्कुल आपको बहुत कम देखने के लिए मिलेगा। चलिए आपको ये भी दिखाता हूँ। तो जिन वायर्स का रेजिस्टेंस आपको ज़्यादा देखने के लिए मिलता है वो आपकी प्राइमरी की होती है, यानी कि इनपुट होती है। अब हम दूसरे साइड की सभी वायर्स का रेजिस्टेंस चेक करेंगे। किसी भी एक वायर पे आप मल्टीमीटर की किसी एक प्रोब को लगा लीजिए, उसके बाद एक एक करके आप चेक कीजिएगा। यहाँ पर इसमें देखिए कंटिन्यूटी बीप आ रही है, एक सेकेंड पहले इसको मैं टच करके रखता हूँ, ठीक है, सही से। इसमें देखिए इसमें कंटिन्यूटी बीप आ रही है, इसमें कंटिन्यूटी बीप आ रही है, इसमें आपको कोई भी कंटिन्यूटी बीप नहीं मिलेगी, इसमें आपको कंटिन्यूटी बीप नहीं मिलेगी। जिन तीनों में आपस में कंटिन्यूटी बीप आ रही है वो तीन आपस में एक एक आउटपुट करती है, यानी कि अगर ये तीन है तो ये बारह ज़ीरो बारह आउटपुट करेंगी। वैसे तो ये बारह ज़ीरो बारह के लिए ही ट्रांसफार्मर बना हुआ है, हो सकता है अठारह ज़ीरो अठारह का भी हो, वो तो अभी लाइन पे चेक करने पर ही पता चलेगा, क्योंकि लोकल ट्रांसफार्मर लिखा नहीं होता कहीं भी कि कितना आउटपुट कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इन तीनों को हमने इस तरीके से मोड़ के रख लिया है। अब यहाँ पर इनको हम किनारे कर लेते हैं। इन तीनों में आपस में कंटिन्यूटी बीप आ रही है, तो यहाँ पर टोटल में आके ये तीनों एक ही आउटपुट के लिए है, यानी कि आ, आ, बहुत सारे ट्रांसफार्मर होते हैं ना, अलग अलग आउटपुट करते हैं, कोई बारह वोल्ट करता है, कोई बारह ज़ीरो बारह करता है, कोई अलग अलग उसमें अलग तरीके से उसको डिज़ाइन किया रहता है। तो यहाँ पर तीनों हम इसको अलग कर लेते हैं, यानी कि ये तीनों एक ही आउटपुट करेंगे, यानी कि बारह ज़ीरो बारह आउटपुट करेंगे। अब हम इन दोनों को पकड़ लेते हैं, इन दोनों में भी कंटिन्यूटी बीप मिलनी चाहिए कुछ इस तरीके से। और इसमें आठ ओम्स दिखा रहे हैं, इसको छोड़िए, कम ओम्स में कंटिन्यूटी ही दिखाई देगा। अब इन दोनों को भी हमने अलग कर लिया है, यानी कि इनका पेयर अलग है, इनका पेयर अलग है, और इन दोनों में आपस में कितना रेजिस्टेंस आ रहा है, एक सौ सत्तावन अठावन के समथिंग आ रहा था, कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पर इन दोनों एक ही है। ट्रांसफार्मर के अंदर क्या होता है कि जो वायर्स होती है ना, यहाँ से स्टार्ट होती है, इसी में एंड होती है। प्राइमरी का सेकेंडरी से कोई भी संबंध नहीं होता है। प्राइमरी का सेकेंडरी से इसलिए संबंध नहीं होता है क्योंकि वो मैग्नेटिक फील्ड के द्वारा वो इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसफ़र करते हैं इंटरनली सेकेंडरी को, कुछ ऐसा होता है। देखिए यहाँ पर इस तरीके से इसका आ, मैं आपको कोशिश करता हूँ डायग्राम बनाने की, उतने खास तो मेरा आर्ट नहीं है, फिर भी ये देखिए कुछ इस तरीके से ये दोनों वायर जो हमने दिखाई थी ना रेड कलर की, ये दोनों, ये यहाँ से स्टार्ट हुई, ये भी रेड है और ये भी रेड है, ठीक है। ये रेड वायर दो है, ये अंदर से दोनों एक ही है, एक ये यहाँ से शुरू हुई, अंदर से वाइंडिंग हुई और उसका लास्ट सिरा ये है। तो इन दोनों में हम देंगे तो यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड बनेगा। इलेक्ट देखिए हमारे घर पे लाइट आती है ना एसी, उसमें मैग्नेटिक फील्ड होता है, तो वहाँ पर वो मैग्नेटिक फील्ड क्या होता है, वहाँ पर इसको ट्रांसफ़र करता है, सेकेंडरी को ट्रांसफ़र करता है कुछ इस तरीके से। ये देखिए, ये सेकेंडरी में अगर ये बारह जीरो बारह का होगा तो ये बारह होगा, ये ज़ीरो होगा, ये बारह होगा, इस तरीके से बीच में मैग्नेटिक फील्ड बनेगा। तो इसको क्या करेगा, स्टेप डाउन करेगा, यानी कि दो सौ बीस वोल्ट से ये बारह जीरो बारह बनाएगा, ये इसको ट्रांसफ़र किया, बीच में मैग्नेटिक फील्ड बनता है। और इसमें जो ये ये पत्तियाँ लगी हुई रहती है ना, ये कोर, इन्हीं का सबसे बड़ा रोल रहता है ट्रांसफॉर्मर में। तो यहाँ पर क्या होता है, ये देखिए, ये लाइव हुई, ये न्यूट्रल हुई, यहाँ से लाइव न्यूट्रल दोगे तो यहाँ पर आपको बारह जीरो बारह मिलेंगी। तो यहाँ पर क्या होता है, जो बारह जीरो बारह देख आपस में कंटिन्यूटी आ रही थी ना इसमें, वो बिल्कुल अंदर से एक ही होती है। मैंने आपको डायग्राम में दिखा दिया ना, एक ही होती है तीनों तीनों में, और इनका रेजिस्टेंस कम होता है इसीलिए कंटिन्यूटी आती है। इसका रेजिस्टेंस ज़्यादा होता है क्योंकि ये हाई वोल्टेज के लिए होती है, ये 220 वोल्ट के लिए तो इसका रेजिस्टेंस ज़्यादा होगा, और ये कम वोल्टेज आउटपुट कर रही है तो इसका रेजिस्टेंस कम होगा। इसका रेजिस्टेंस आपको एक सौ सत्तावन के समथिंग मिल रहा था और इसका रेजिस्टेंस आपको zero four five six eight के समथिंग आपको मिलेगा। तो इस तरीके से तो आपस में हमने इसके पेयर ढूंढ लिए। वैसे ही इसमें भी आप देखिए, दूसरे ट्रांसफॉर्मर अगर पाँच वायर वाले की बात करें तो सबसे पहले आपको कोड टेस्टिंग यानी कि आपको मल्टीमीटर के माध्यम से करनी रहेगी। अगर आपको जानकारी नहीं है, अगर आपको लगता है कि यार इनपुट आउटपुट में आप कंफ्यूज हैं, तो सबसे पहले आप एक तरफ की दो वायर पे इस तरीके से कर लीजिएगा। ये देखिए, यहाँ पर 120, एक तरफ 120 आ गया। अब दूसरी तरफ का भी हम चेक करेंगे। वैसे तो पता है कि बारह जीरो बारह का, फिर भी हम चेक करेंगे कि आपस में क्वान्टिटी आ रही कि नहीं। ये देखो, बिल्कुल, तो इसमें हमने चेक कर लिया, एक जिस तरफ 120 आ रही है वहाँ पर हमने एक सौ उस तरफ हमने एसी वोल्ट इनपुट कर लेनी है, इधर से हमने आउटपुट कर आउटपुट ले लेनी है, जो भी आउटपुट करेगा बारह जीरो बारह हो, अठारह जीरो अठारह हो या जो भी हो। अब हम यहाँ पे, अब हम ये तो हमारा कन्फ्यूजन दूर हो गया इनपुट आउटपुट का। अब हमारे जो सबसे बड़ा हमने टेस्ट करना है, भाई इतने सारे वायर हैं वो कितना वोल्ट आउटपुट कर रहे हैं। जब आपको प्राइमरी का पता चल जाता है तो आप इसमें 220 वोल्ट इस तरीके से दे दो। चलिए 220 वोल्ट हमने इसमें दे दिया है। चलिए इसको हम ऑन कर लेते हैं और ऑन भी ये हो चुका है। अब यहाँ पर करना क्या है, आप हमने देखिए, और यहाँ पर अगर कम वोल्टेज के ट्रांसफॉर्मर रहेंगे तो करंट नहीं लगेगा हमें, ठीक है, करंट बिल्कुल भी नहीं लगता है अगर कम वोल्टेज के रहेंगे तो। ज़्यादा वोल्टेज के रहेंगे, ज़्यादा वोल्टेज आउटपुट करेंगे तो करंट बिल्कुल लगेगा, इसलिए ध्यान से। अब यहाँ पर हमने एसी वोल्ट पे रखना है इसको, दो सौ, क्योंकि ये एसी वोल्ट आउटपुट करता है, डीसी नहीं करता है, ठीक है। डीसी रेक्टिफायर इसमें लगाना पड़ता है तब जाके डीसी आउटपुट करता है। अब इन दोनों को पकड़ लेंगे जिनमें आपस में कंटिन्यूटी आ रही थी। अब इसमें कितना वोल्ट निकल रही है वो देखेंगे। इसमें निकल रही है सिक्स पॉइंट एट, यानी कि इसके इधर से, यानी कि दो वायर से six point eight volt AC output हो रही है, यानी कि ये, यानी कि सात वोल्ट मान के चलिए, ये सात वोल्ट आउटपुट कर रहा है इन दोनों वायर से। तो आप कहीं पे नोट कर लें और याद रखना दोस्तों, घर पे अगर आपकी कम वोल्टेज आ रही है तो ये कम वोल्टेज ही आउटपुट भी करेगा। अभी हमारे घर पे है एक सौ छियासी वोल्ट, तो बाद में हो सकता है थोड़ा सा 220 वोल्ट जब वहाँ पर बढ़ जाए तो हो सकता है 9 वोल्ट भी आउटपुट करने लगे। इसलिए जब भी आप चेक करें तो 220 वोल्ट होना ज़रूरी है, तब जाके आपको पता चलेगा कि ये कितना आउटपुट कर रहा है। इनपुट पे ही आउटपुट डिपेंड होता है, अगर वहाँ पर कम वोल्टेज आएगी तो यहाँ पर भी आउटपुट भी कम वोल्टेज करेगी। तो ठीक है, याद रखना इस चीज़ को। अभी हम अभी जैसे एक सौ एक सौ छियासी सतासी वोल्ट हमारे घर पे है तो आउटपुट उस हिसाब से कर रहा है भाई सिक्स पॉइंट नाइन, यानी कि सात वोल्ट मान के चलिए। ये देखिए सात वोल्ट हो रहा है ना ऊपर नीचे। अभी देखिए ऊपर वोल्टेज बढ़ी एक सौ नब्बे हो गई, तो ये वोल्टेज भी आउटपुट इसका बढ़ गया। तो यही है। तो अभी चलिए हम अभी के वोल्टेज के हिसाब से इसको सात वोल्ट का मान के चलते हैं। वैसे नौ वोल्ट का होना चाहिए एक तरफ से, जब आपकी वोल्टेज बढ़ेगी तो ये नौ वोल्ट ऑटोमेटिकली हो जाएगा। अब यहाँ पर ये कितने वोल्ट आउटपुट कर रहा है इसका भी देखें तो ये एक तरफ से साढ़े नौ और दूसरी तरफ से साढ़े नौ, यानी कि दस वोल्ट करीब करीब ये आउटपुट कर रहा है ये वाला। वैसे तो बारह जीरो बारह का होना चाहिए, लेकिन ये गलत वोल्टेज आउटपुट कर रहा है। और दिखाता हूँ आपको, मैं पहले समझा देता हूँ। बारह जीरो बारह का है ना ये, ये देखिए, वैसे तो बारह जीरो बारह का है क्योंकि वोल्टेज अभी कम है तो कम वोल्टेज आउटपुट कर रहे हैं। तो अभी बता देता हूँ, इस वायर पे हम इस तरीके से टच करेंगे और ये जीरो का है, ठीक है, ये अलग कलर की वायर है तो जीरो की रहेगी। तो जीरो और ये, ये कर रहा है नौ वोल्ट आउटपुट, और इस तरफ में ये कर रहा है, यानी कि वही नौ साढ़े नौ के समथिंग आउटपुट कर रहा है। अगर इसको जीरो को हटा लो और इन दोनों में करो तो साढ़े नौ दूनी, दूनी कितना होता है, नौ दूनी अट्ठारह, उन्नीस वोल्ट, उन्नीस साढ़े उन्नीस के समथिंग ये करेगा। इन दोनों से दुगना वोल्ट आउटपुट करेगा और इधर से ये करेगा। तो ये रहता है यानी कि खेल इसमें। अगर बारह जीरो बारह का है, मैंने दो दिन पहले वीडियो बनाई थी, बारह जीरो बारह को आप तीन कामों में यूज़ कर सकते हैं। कैसे? जैसे एक बारह जीरो बारह का ट्रांसफॉर्मर है तो उसको आप तीन जगह यूज़ कर सकते हैं। एक तो आप बारह जीरो बारह के लिए यूज़ कर सकते हैं, जैसे होम थिएटर वगैरह के लिए, इन्वर्टर वगैरह के लिए। और दूसरा इसको आप बारह वोल्ट का बना सकते हैं, यानी कि अगर आपको बारह वोल्ट की ज़रूरत है तो सिर्फ जीरो और बारह वायर को आप एक रेक्टिफायर के साथ जोड़ो, ये बारह वोल्ट आउटपुट करेगा। अगर आपने इसको चौबीस वोल्ट बनाना रहेगा तो जीरो को हटा लो, बारह और बारह को ले लो, बारह दूनी चौबीस वोल्ट आउटपुट करने लगा। देखिए तीन जगह बारह जीरो बारह, बारह वोल्ट चौबीस वोल्ट, तीन जगह ये ट्रांसफॉर्मर काम पे आता है। तो आपको मैंने बता दिया primary secondary, साथ में किस तरीके से हमें सभी वायर्स को अलग अलग करना है।
बता दिया ना क्लियरली कि सभी वायर के आपने सबसे पहले कोल्ड में यानी कि इसको ऑफ करके टेस्ट करने हैं किन किन वायर्स के पेयर बन रहे हैं, किन किन वायर्स में आपस में कंटिन्यूटी आ रही है या फिर कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस मिल रही है। बाकी इन वायर का इन वायर के साथ कोई संबंध नहीं है। देखिए इसको मैंने अभी ऑफ कर लिया है, बाकी इसको कंटिन्यूटी में रखता हूँ। चलिए देखिए इन वायर्स का इन वायर्स के साथ कोई भी संबंध नहीं है और इस वायर का इस वायर के साथ कोई भी संबंध नहीं है, कोई भी रीडिंग नहीं मिलेगी। अगर रीडिंग मिलती है गलती से primary और सेकेंडरी तो अंदर से ट्रांसफॉर्मर लीकेज है, ट्रांसफॉर्मर करंट मारने लगेगा, ट्रांसफॉर्मर दिक्कत करने लगेगा, तो ये रहता है। ठीक है, I hope कि वीडियो पसंद आई हो। प्लीज़ वीडियो को लाइक करके शेयर कर लेना, एक प्यारा सा कमेंट अवश्य करना। Thank you.